नमस्कार दोस्तों तोस्त प्रकर्टि को आज तक शाय नहीं कोई समझ पाया हो सो साल तक जिंदा रहना हम इन्सानों के लिए बड़ी बाथ है दोस्तों वैसे तो हम इन्सान अपने आपको दुनिया में सबसे ज़्यदा बुध दिमान मांते हैं लेकिन जिन्दा रहने के मामले में हम सबसे आगे नहीं हैं। हाला कि प्रिथवी पर बहुत सारे जीव ऐसे भी हैं जिनके लिए सो साथ या फिर उससे की ज़्यादा समय तक जिन्दा रहना कोई बड़ी बात नहीं है। तो दोस्तों आईए जानते हैं उन जीवों के बारे में जो जिन्दा रहने में सबसे आगे हैं। और आपको जानकर बहुत हैराने होगी कि ये सभी जीव समुदरी दुनिया से जुड़े हुए हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। नमबर एक रैड सी अरचीन ये बेहद अनोखा जीव समुदर की गहराईयों में 400 फिट के लगबग पाया जाता है। वैसे तो ये जीव जादातर चट्टानों के किनारों पर रहते हैं। ताकि समुदर की बड़ी बड़ी लहरों से खुद को ये सुरक्षित रख सके। इसके पूरे शरीर पर 8 सेंटीमिटर तक लंबे काटे पाये जाते हैं। ये काटे दार जीव बहुत ही धीरे धीरे अपनी जगे बदलता है। दोस्तो वैसे तो इनकी ओस्तन आयू 40 से 50 साल तक ही होती है। लेकिन वैग्यानिकों को 200 सालों तक जिन्दा रहने वाले अर्चीन्स भी मिले हैं। दोस्तो इस अनोखी जीव की खासियत जानकर आप हैरान रह जाएंगे। हम इस जीव के अगर कई टुकुडे कर दें तो भी ये जीव नहीं मरेगा। बलकि ये अपने हर एक टुकुडे से एक कम्पलीट फ्लैट वर्म जीव बना लेगा। है ना दोस्तो ये हैरान करने वाली बात। दोस्तो इसकी एक खास बात ये भी है कि ये अपने पुराने सेल्स को नए सेल्स में बदल सकता है। ऐसा करके ये जीव अपने आप पर कभी बढ़ापा नहीं आने देता। इसलिए इसकी उम्र बहुत जादा होती है लेकिन इस जीव को भी मरना पड़ता है किसी दूसरे का खाना बन कर। दोस्तो वैसे तो ये कोई फिश काफी रंग बिरंगी और खुबसूरत होती हैं और इनकी उस्तन आयू पचास से साथ साल ही होती है। मगर व्यग्यानिकों को उनकी खोज के दोरान एक ऐसी कोई फिश मिली जिसका नाम उन्होंने हनो को रखा था और जिसकी उम्र लगबग 226 साल से जादा थी जो अपने आप में एक चोकाने वाली बात है। दोस्तों ये अनोखा जीव जिसे इस्पोंज के नाम से जाना जाता है बहुती धीरे धीरे मुवमेंट करता है। जादा स्पोंज की परजातिया मुझूद हैं। वैसे तो जादातर स्पोंज की उम्र 20 से 30 साल की होती है। लेकिन अंटार्टिक स्पोंज की उमर करीब डेड़ हजार साल तक हो सकती है। नमबर पांच इम्मोर्टल जाली फिश दोस्तो जाली फिश के बारे में तो आप सभी ने सुनाई होगा। को ऐसी जाली फिश के बारे में बताऊंगी जो कभी मरती ही नहीं। इस जाली फिश को हम अगर अमर कहें तो भी कुछ गलत नहीं होगा। इसकी इसी खुबी के राज मैं आपको बताती हूँ। दोस्तो जब ये जीव अपने बुढ़ापे में पहुचते हैं तो ये अपने शरीर को फिर से नया करके बच्पन में तबदील हो जाता है। और इनका ये चक्र चलता ही रहता है। और ऐसा करके ये अपने आपको अमर रख सकता है। लेकिन ये जीव तब ही तक अमर है जब तक किसी बड़े जीव का शिकार नहीं बनता क्योंकि जैली फिश में न्यूट्रीशन भरपूर मात्रा में होता है दोस्तो वाटर बियर के नाम से जाना जाने वाला ये आठ पैरो वाला जीव एक मिलिमिटर के साइच का होता है और आपको जानकर हैरानी होगी कि ये हर कंडिशन में जीवित रह सकता है दोस्तों है ये जीव इनसानों से हजार गुनत जादा रेडियेशन जह सकता है और इस जीव की उम्र क्या हो सकती है इसका अंदाजा हम इसकी खास्यत से भी लगा सकते है यहां तक कि ये जीव अंतरिक्ष में भी दस दिनों तक जीवित रह सकता है तो दोस्तों आज आपको ये जानकारी कैसी लगी प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज इससे लाइक वाशेर जरूर करें और हमारी नई वीडियो अज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद